देखिए बच्चों, आज हम ये लोग यहाँ पर समांतर प्लेट संधारित्र के बारे में पढ़ेंगे। इसे इंग्लिश में parallel plate capacitor भी कहते हैं और इस तरह का ये इसका डायग्राम बनता है। तो यहाँ पर देखिए, ये जो है आपकी ए पॉजिटिव प्लेट है और ये जो बी है वो नेगेटिव प्लेट है। तो कोई भी capacitor होता है वो ए प्लेट, पॉजिटिव प्लेट और नेगेटिव प्लेट से ही मिलकर बना हुआ होता है और इनके बीच में जो परावैद्युतांक का माध्यम है वो के रखा हुआ है, ठीक है। और बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रहा है वो ई इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रहा है और बी प्लेट जो नेगेटिव प्लेट है इसे हमने ग्राउंड किया हुआ है अर्थ से। और यहाँ पर एक प्लेट से दूसरी प्लेट के बीच की जो दूरी है वो स्मॉल डी है आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने जो जो चीज़ें मान रखी है वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि माध्यम का परावैद्युतांक हमने के मान रखा है। यहाँ पर प्लेटों का क्षेत्रफल जो है कैपिटल ए है, प्लेटों के बीच की दूरी स्मॉल डी है और पृष्ठ आवेश घनत्व जो है वो आपका सिग्मा है। तो अब देखिए इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, इसमें हमें करना क्या है, हमें यहाँ पर अपना जो इसका सूत्र है कैपेसिटेंस का वो हमें निकाल कर लेकर आना है। अब देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पृष्ठ आवेश घनत्व निकाल लेते हैं, ठीक है, कि पृष्ठ आवेश घनत्व कितना है। तो यहाँ पर लिखते हैं प्रत्येक, प्रत्येक प्लेट पर पृष्ठ आवेश घनत्व। पृष्ठ आवेश घनत्व कितना था हमारे पास, सिग्मा, और इसका जो फॉर्मूला होता है sigma equals to Q upon A, ये एक फॉर्मूला होता है, इसको इक्वेशन नंबर वन कह देते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो यहाँ पर प्लेटों के बीच जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको लिख लेते हैं, प्लेटों के बीच इलेक्ट्रिक फील्ड। अब देखिए वैद्युत क्षेत्र कितना है प्लेटों के बीच, वो आपका कैपिटल ई होगा और ये जो इक्वल होता है सिग्मा अपॉन के एप्सिलॉन नॉट. ये हम लोग पढ़ चुके हैं पहले, किसमें, गॉस थ्योरम के अनुप्रयोग जब हमने पढ़े थे तो उसमें हमने इस, इस डेरिवेशन को प्रूव किया था। तो ये हमारा क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। यहाँ इन दोनों के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रहा है वो इतना हो रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं दोनों प्लेटों के बीच विभवांतर की। तो यहाँ पर लिख रहा हूँ दोनों प्लेटों के बीच विभवांतर। अगर विभवांतर की बात करें तो ये हो जाएगा V A B. A B इसलिए लिया है क्योंकि ए प्लेट से बी प्लेट के बीच की विभवांतर की बात कर रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर ये जो होता है, एक, एक फार्मूला पढ़ा होगा आपने, कौन सा, V equals to E into D, electric field into distance. तो यहाँ पर ये होता है ई इंटू डी, ये होता है आपका फार्मूला। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, जो आपकी वोल्टेज या पोटेंशियल डिफरेंस निकल के आया है विभवांतर, उसमें हम ई की वैल्यू रख देते हैं उठा के, ये वाली ई की वैल्यू तो यहाँ पर रख सकते हैं हम। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर इक्वेशन नंबर तीन लिख देता हूँ मैं इसे, और यहाँ पर लिख रहा हूँ कि इक्वेशन तीन में ई का मान रखने पर, तो इक्वेशन तीन में अगर ई का मान रखोगे तो ये बन जाएगी B A B equals to E की वैल्यू कितनी है, सिग्मा अपॉन के एप्सिलॉन not और बचा कितना डी, तो ये हो जाएगा ई इंटू डी। बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर देखिए ये जो सिग्मा है इसमें हम लोग क्या रख सकते हैं, सिग्मा की जगह पे क्यू अपॉन ए भी रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या रखेंगे, क्यू अपॉन ए। तो मैं यहाँ पर रख रहा हूँ सिग्मा का मान रखने पर, सिग्मा का मान यहाँ पर रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, V A B equals to sigma की वैल्यू कितनी थी, क्यू अपॉन ए, तो यहाँ पर रख दिया, और ये हो जाएगा K epsilon naught into D. तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम, देखो ये हो जाएगा V A B equals to Q upon A लिखा हुआ है ना ये, तो ए जो होगा वो नीचे आ सकता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर ए को हम कहाँ ला सकते हैं, नीचे की साइड में लेकर आ सकते हैं। तो इसको मैं फ़िलहाल यहाँ पर लेकर आ रहा हूँ, तो ये हो जाएगा क्यू और ये डी जो है मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पर आ जाएगा Q D upon A K epsilon naught. ये बन गया आपका वोल्टेज डिफरेंस, यानी विभवांतर आ गया, ठीक है। और अब बात करते हैं हम लोग धारिता की, क्योंकि हमारा जो मेन मकसद है वो इस capacitor की धारिता को निकालना है, कैपेसिटेंस को निकालना है। तो यहाँ पर अगर संधारित्र की धारिता की बात करें तो यहाँ पर लिख रहा हूँ संधारित्र की धारिता। अगर धारिता की बात करें तो ये इसका जो फॉर्मूला होता है ऑलरेडी पढ़ चुके हैं हम, ये होता है आवेश बटे विभवांतर, यानी C equals to Q upon B होता है। तो यहाँ पर विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस है हमारे पास, तो इसकी जगह पे बस हमें ये वैल्यू को यहाँ पर रख देना है। तो अब यहाँ पर देखो, अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर मिलेगा हमें C equals to Q की जगह पे तो क्यू ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर, इसको क्यू रख देते हैं, और इंटू क्यू की जगह पे तो क्यू रखो, ठीक है। उसके अलावा वोल्टेज की जगह पे कितना, बी की वैल्यू कितनी निकाली थी हमने, ये निकाली थी, तो ये जाएगा क्यू डी और अपॉन ए के एप्सिलॉन not, ठीक है। ये अपॉन में है तो ये ऊपर चला जाएगा, ये सारी चीज़ें ऊपर जाएंगी यहाँ पर, तो ये कितना हो जाएगा, अगर इसे सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा हमें यहाँ पर C equals to और Q A K epsilon naught upon Q D, क्योंकि ये जो चीज़ होगी ये ऊपर चले जाएगी, ये हमें पता है ना मैथमेटिक्स के रूल से, ये बटे में ना डबल डबल बट्टा हो गया तो इसलिए ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पर क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, बचेगा इतना। तो अब यहाँ पर जो आपका फाइनल रिजल्ट निकल कर आएगा वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। अब यहाँ देखिए जो आपकी capacitor की धारिता निकल कर आएगी वो आएगी C equals to A K epsilon naught upon D. तो ये आपके capacitor की धारिता आ गई। ये समांतर प्लेट संधारित्र का Derivation है, ये आपका लगभग तीन नंबर में आता है और बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको अच्छे से आप लोग कवर कर लेना बढ़िया तरीके से, ठीक है।